नमस्ते, मेरा नाम मोनिका है और आज हम एक ऐसी प्रैक्टिस करने वाले हैं जो हमारी पाचन शक्ति के लिए बहुत अच्छी है। तो अगर आपको कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा एसिडिटी होती है या फिर आपको इंडाइजेशन होता है, गैस होती है, कॉन्स्टिपेशन होता है, कब्ज़ होती है, तो आप इस प्रैक्टिस को करेंगे तो आपको काफ़ी रिलीफ फील होगा। तो ये जो प्रैक्टिस है वो हम लेट के करेंगे हमारी बैक पे, स्पाइन पे। तो इसमें कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं। अगर आपको शियाटिका का इशू है या फिर आपको लोअर बैक में कुछ इंजरी हुई है आपकी कमर में या आपके पेट के आसपास कोई सर्जरी हुई है, तो आप इस प्रैक्टिस को अवॉइड कीजिए। और अगर आप इसको करना ही चाहते हैं तो पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिएगा और तभी आप इस प्रैक्टिस को कीजिएगा। और स्लिप डिस्क के इशू में भी आप इस प्रैक्टिस को अवॉइड कीजिए। आ, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये प्रैक्टिस। मैंने यहाँ पे कुशन्स रखे हुए हैं अपने पास क्योंकि आपको कुछ प्रैक्टिसेस में, कुछ asanas में कुशन्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप अपने पास दो तकिए या फिर अगर आपके पास लोड है, बॉल्स्टर है, तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने अपने पास बेल्ट भी रखा है, तो अगर आपके पास बेल्ट नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यूज़ कर सकते हैं स्कार्फ या फिर आ, किसी भी तरह का स्कार्फ चलेगा, तो आप टावल भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये अपने पास रखिए, अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हम यूज़ करेंगे, बट अगर आसपास रखेंगे तो बेहतर रहेगा, जिससे कि आपको बार-बार अपनी प्रैक्टिस छोड़ के जाना ना पड़े। तो चलिए करते हैं शुरू अपनी प्रैक्टिस। सबसे पहले अपनी बैक पे लेट जाइए और दोनों पैरों को स्ट्रेट कर लीजिए, हाथ साइड में रखिए। अब सबसे पहले हम अपना दायां पैर ऊपर उठाएंगे, उससे पहले हम अपने पैरों की उंगलियां चेक कर लेंगे कि वो ऊपर की तरफ फेस कर रही हूँ, ठीक है। और दोनों हाथों से फ्लोर को थोड़ा सा प्रेस करेंगे और ये मेक श्योर करेंगे कि जब भी हम अपने पैर उठा रहे हैं हमारे हिप्स ऊपर नहीं उठने चाहिए, अदरवाइज़ आप अपने कमर पे ज़्यादा जोर डालेंगे जो कि हम नहीं चाहते हैं। तो आप सबसे पहले अपने बाएं दाएं पैर को ऊपर उठाइए। इनहेल करते हुए हम यहाँ पे तीन काउंट लेंगे, वन टू थ्री। एक्सेल, सांस छोड़ते हुए पैर को नीचे ले जाइए। फिर इनहेल, सांस लेते हुए पैर को ऊपर, हम तीन बार होल्ड करेंगे, वन टू थ्री, सांस छोड़ते हुए पैर को नीचे। एक बार और इनहेल, सांस लेते हुए ऊपर, वन टू थ्री, सांस छोड़ते हुए नीचे। अब हम यही सेम चीज़ लेफ्ट लेग से रिपीट करेंगे। आपका पैर जितना उठ रहा है उतना ठीक है, आप ज़्यादा पुश नहीं कीजिएगा अपने आप को। हमें मेन फोकस है कि यहाँ की मसल्स को एक्टिवेट करना है, जो कि वैसे भी होगा। तो अब इनहेल, ऊपर लेके आइए पैर को, वन टू थ्री, एक्सेल, पैर को नीचे ले आइए। इनहेल, ऊपर लाइए। वन टू थ्री, एक्सेल, नीचे ले आइए। इस पैर का ध्यान दीजिएगा कि ये भी एक्टिव रहे, बिल्कुल डेड नहीं हो जाए। इनहेल, फिर से ऊपर लाइए बाएं पैर को। वन टू थ्री, एक्सेल, नीचे ले आइए। अब हम यही सेम चीज़ दोनों पैरों से करेंगे तो थोड़ी सी डिफ़िकल्ट हो सकती है। अगर आप पैर नहीं उठा पा रहे हैं तो चलेगा, या फिर आप क्या कर सकते हैं कि वहाँ पे एक बॉल्स्टर या कुर्सी रख सकते हैं और दोनों पैरों को उस कुर्सी पे रख सकते हैं उठा के, और थोड़ी देर तक हम होल्ड करेंगे। तो या तो कुर्सी है, दूसरा ऑप्शन है कि आप अपने पैरों को दीवार के अगेंस्ट में रखें। तो हम लोग यहाँ पे होल्ड करेंगे थोड़ी देर। तो चलिए दोनों पैरों को ऊपर उठाते हैं। कुर्सी है तो कुर्सी पे रख लीजिए, या फिर आप दीवार के अगेंस्ट में पैरों को रख सकते हैं। यहाँ पे हम काउंट करेंगे फाइव तक। One two three four five, exhale, नीचे ले आइए पैरों को। अब सांस लेंगे तो पैर उठाएंगे, और जब आप पैर ऊपर ला रहे हैं तो कोशिश कीजिए सांस रोकने की, जिससे कि आपकी ये जो मसल्स हैं वो टाइट हो जाएं और आपके लोअर बैक पे ज़्यादा स्ट्रेन ना पड़े। ठीक है, इनहेल, सांस रोकिए, ऊपर लाइए। वन, अब सांस ले, ले सकते हैं। टू थ्री फोर फाइव, अब एक्सेल करते हुए पैरों को नीचे ले जाइए। अब फिर से सांस लो, रोक लीजिए जैसे ले जा रहे हैं, और फिर ड्रॉप कर दीजिए। एक बार और ये रिपीट करते हैं। इनहेल, अब ऊपर लाते हुए सांस रोकिए, अब सांस छोड़ दीजिए और सांस लीजिए normal. One two three four and five, exhale, सांस छोड़ दीजिए। अब पैरों को नीचे ले आइए। Very good. अब हम राइट जो दायां पैर है उसके नी को चेस्ट के पास लेके आएंगे। तो जो घुटना है उसको अपनी चेस्ट के पास लाइए, छाती के पास, और प्रेस कीजिए दोनों हाथों से उसको अपनी छाती की तरफ। और लेफ्ट जो बायां पैर है उसको हमें एक्टिव रखना है, ऐसा नहीं कि वो डेड हो गया, तो उसको एक्टिव रखिए। होल्ड करेंगे यहाँ पे पांच बार। One two three four and five, exhale करते हुए उस पैर को सीधा कर लीजिए। और अब बाएं पैर को, बाएं घुटने को चेस्ट की तरफ लाइए, दोनों हाथों से हग कर लीजिए और प्रेस कीजिए। One two three फोर, फाइव। एक्सेल, बाएं पैर को भी सीधा कर लीजिए। अब फिर से दाएं पैर को, दाएं घुटने को चेस्ट की तरफ लाइए। इस बार हम उसको हग नहीं करेंगे, हम पहले उसको घुटने को चेस्ट के पास लाएंगे, फिर इनहेल करते हुए आप घुटने को सीधा करने की कोशिश करिए और एक्सेल करते हुए पैर को नीचे ले जाइए, लेकिन ज़मीन से टच नहीं करेंगे। और फिर से इनहेल करते हुए घुटने को लाइए और सीधा कीजिए और एक्सेल करते हुए पैरों को नीचे ले जाइए। ठीक है, तो हम यही चीज़ अब पांच बार दाएं पैर से करेंगे, पांच बार बाएं पैर से करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इनहेल, घुटना चेस्ट के पास, पैर को ऊपर कीजिए, स्ट्रेट जितना हो रहा है उतना कीजिए। एक्सेल नीचे, पैर ज़मीन पे टच नहीं होगा। फिर से घुटना चेस्ट के पास, इनहेल ऊपर, एक्सेल नीचे, एंड थ्री, सांस का ध्यान रखिएगा, एंड फोर एंड फाइव, घुटना चेस्ट के पास, ऊपर, एक्सेल करते हैं नीचे। अब बाएं पैर से रिपीट करेंगे। इनहेल, घुटना चेस्ट के पास, स्ट्रेट करिए लेग को, सीधा करिए, एक्सेल नीचे, फिर से घुटना पास में चेस्ट के, इनहेल ऊपर, एक्सेल नीचे, फिर घुटना लाइए चेस्ट के, इनहेल ऊपर, एक्सेल नीचे, और फोर, एक बार और, फाइव, फिर से स्ट्रेट कीजिए और नीचे। वेरी गुड। तो अब हम दोनों घुटने को अ, अपने चेस्ट के पास लाएंगे और सिर्फ ये बात, ये हम तीन बार करेंगे। कोशिश करेंगे हम सेम चीज़ दोनों पैरों से करें। ओके, नाउ इनहेल, पैरों को ऊपर ले जाइए, एक्सेल नीचे की तरफ, फिर घुटने मोड़िए चेस्ट की तरफ, इनहेल ऊपर और एक्सेल नीचे, फिर से घुटने लाइए चेस्ट की तरफ, इनहेल ऊपर एंड एक्सेल नीचे। वेरी गुड। अभी हम नेक्स्ट थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। यहाँ पे सांस ले लीजिए। आपको बीच में कभी भी ऐसा लगे कि आपको रेस्ट करना है, आप रेस्ट कीजिए, अपने आप को ज़्यादा पुश नहीं करना है। जिस मोमेंट पे आपको लगे कि आप थक चुके हैं, आप सांस लीजिए और जब तक आपकी सांस नॉर्मल ना हो जाए तब तक आप नेक्स्ट आसना तक मत जाइए। अब हम रिपीट करते हैं, सॉरी, अब हम चेंज करते हैं दूसरी आसना में। दाएं घुटने को चेस्ट के पास लाइए, उसको हग कर लीजिए अपने उंगलियों से और फिर अपनी चेस्ट को ऊपर उठाइए, एक्सेल करते हुए चेस्ट को ऊपर उठाइए। कोशिश करिए करिए अपनी नो अपनी नाक को घुटने के पास लाने की। ओके, और फिर इनहेल करते हुए नीचे। इसको दो बार और रिपीट करेंगे। एक्स इनहेल, पहले सांस लीजिए और फिर एक्सेल कीजिए और नाक को नी के पास और फिर से नीचे ले आइए। फिर से एक्सेलेशन के साथ नाक को नी के पास, घुटने के पास और फिर रिलीज कर दीजिए। अब हम चेंज करेंगे साइड को। लेफ्ट नी को बेंड कीजिए, हग कीजिए लेफ्ट घुटने को अपनी उंगलियों की हेल्प से। राइट लेग को हमेशा एक्टिव रखना है, जो आपका दायां पैर है। अब एक्सेल करते हुए अपनी नाक को घुटने के पास और फिर रिलीज कर दीजिए। फिर से इनहेल करते हुए नीचे और फिर एक्सेल करते हुए ऊपर और फिर सांस लेते हुए नीचे। आप दोनों घुटनों, बाएं घुटने को भी नीचे रख दीजिए। अब हम दोनों घुटनों को चेस्ट के पास लेके आएंगे। ओके, अपने हाथों से उन्हें हग कर लीजिए, जितना आप हो रहा है उतना ही कीजिए, ज़्यादा आपको पुश नहीं करना है अपने आप को। अब सांस छोड़, सांस लीजिए लंबी पहले और फिर सांस छोड़ते हुए अपने चेस्ट को उठाइए ऊपर, नाक को घुटनों के पास लाने की कोशिश कीजिए और फिर से सांस लेते हुए नीचे, फिर सांस छोड़ते हुए ऊपर, फिर नीचे और फिर सांस छोड़ते हुए ऊपर आइए फिर से और फिर नीचे। वेरी गुड। अब थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे, फिर हम दूसरे आसना करेंगे। सांस लीजिए प्रॉपरली, अपनी सांसों पे ध्यान दीजिए। हम ये पूरी सीरीज़ में अपने जो पेट के अंदर के ऑर्गन हैं, अंग हैं, हम उनको मसाज कर रहे हैं जिससे कि वो एक्टिवेट हों और हमारी पाचन शक्ति और ज़्यादा अच्छी हो। अब हम ट्विस्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी दोनों घुटनों को आप चेस्ट के पास लेके आइए फिर से और अपने हाथों को, अपनी फिंगर्स को एक दूसरे में फंसा लीजिए और फिर अपने सर का जो सर का बैक पार्ट है उसको आप अपने पाम्स पे रख दीजिए, तो आपकी एल्बोज दोनों तरफ खुली रहेंगी। अब सांस छोड़ते हुए आप दोनों घुटनों को राइट में ड्रॉप करेंगे। अब यहाँ पे हमें कुशन की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि कुछ लोगों का क्या होगा, जो लेफ्ट शोल्डर है वो लिफ्ट होगा, वो हमें करना नहीं है। तो हमें क्या करना है कि अगर हमारे घुटने ज़मीन तक नहीं पहुँच रहे हैं तो अगर आपको दो कुशन भी रखने पड़े तो आप दो कुशन रखिए, ठीक है। तो कर, करते हैं फिर शुरू, फिर हम होल्ड करेंगे यहाँ पे, ठीक है। इनहेल पहले चेस्ट के पास लाइए, एक्सेल घुटनों को दाएं साइड में ड्रॉप कर दीजिए। तो वही है कि घुटनों अगर ज़मीन तक नहीं पहुंच रहे हैं तो वो कुशन पे हो जाएंगे, चलेगा। और लेफ्ट जो आपका कंधा है वो बायां कंधा फ्लोर पे ही रहेगा, <clears throat> आप उसको नहीं लिफ्ट करेंगे। <clears throat> बहुत ही प्यारा सा ट्विस्ट है ये। आपकी स्पाइन में एक बहुत अच्छे से ट्विस्ट होगा, आपके एब्डोमेन को जो स्टमक है उसको भी एक्टिवेट करता है, उसके अंदर के ऑर्गन्स को एक्टिवेट करता है। अभी थोड़ी देर हम यहाँ पे होल्ड करते रहेंगे और फिर हम दूसरी साइड जाएंगे। तो अब अपने नीज़ को, घुटनों को चेस्ट के पास लेके आइए, फिर से सेंटर में लेके आइए, चेस्ट के पास लाना ज़रूरी नहीं है। और अब आप दूसरी साइड पे ड्रॉप कर दीजिए। इस बार आपका दायां कंधा जो है वो फ्लोर पे रहेगा। कुशन को चाहिए तो कुशन यूज़ करिए, अगर आपको लग रहा है आपका कंधा ऊपर उठ रहा है तो कुशन यूज़ करिए। जैसे मेरे घुटनों में भी गैप है, तो दूसरा ऑप्शन ये है कि कई बार एक घुटना चला जाता है, दूसरा नहीं जाता है, तो आप कुशन को दोनों घुटनों के बीच में भी रख सकते हैं। आराम से सांस लीजिए, नॉर्मल। जब हम कोई भी प्रैक्टिस करते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम उस प्रैक्टिस में बिलीव करें, विश्वास करें, और वो प्रैक्टिस फिर आपको डेफिनेटली काम आएगी। लेकिन अगर हम विश्वास ही नहीं करेंगे तो आप कितनी भी कोशिश करेंगे हम अपनी कंडीशन को नहीं सुधार पाएंगे। तो आप जब भी कोई प्रैक्टिस करें उसमें विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है। अब हम रिलीज़ करेंगे और दोनों पैरों को स्ट्रेट कर लेंगे। दोनों पैरों को स्ट्रेट करने के बाद अगर हो पाता है, नहीं तो आप अगेन कोई स्टूल या चेयर पे अपने पैरों को रख सकते हैं। तो दोनों पैरों को पहले थोड़ा सा ऊपर उठाना है तीस डिग्री से, और फिर चेस्ट को ऊपर उठाना है। एक, होल्ड करेंगे, दो, सांस रोक सकते हैं, तीन, और एक्सेल नीचे। तो तीन काउंट के लिए आप सांस रोकिए। अब फिर से पैरों को ऊपर उठाइए, चेस्ट को ऊपर उठाइए, एक, दो, तीन, एक्सेल नीचे। ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, चैलेंजिंग है, अगर आपसे नहीं हो पाता है तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर से पैरों को उठाइए, चेस्ट को, एक, दो और तीन, एक्सेल नीचे। और अब आप रिलैक्स कर सकते हैं। हम थोड़ी देर शवासना में रिलैक्स करेंगे। दोनों हाथों को ऊपर, पैरों को एकदम फ्री छोड़ दीजिए। पाम्स आपके जो हैं, पंजे हाथ के, वो ऊपर की तरफ फेस कर रहे हैं। और आपकी चिन को थोड़ा सा टक कर लीजिए अंदर की तरफ, तो आपका जो नेक का नेक है वो स्पाइन से, आपकी रीढ़ की हड्डी से सीधी लाइन में आ जाएगा गर्दन।
कुछ देर के लिए अपनी सांसों पे ध्यान दीजिए। जो भी नेचुरल रिदम है आप उसमें इंटरफेयर ना करें। तो जैसे भी सांस चल रही है सिर्फ हमें उसको नोटिस करना है, उस पर ध्यान देना है। पूरा अपनी बॉडी को रिलैक्स होने दीजिए कम्प्लीटली। और अब आप अपने दोनों पैरों को साथ में ले आइए, आर्म्स को ऊपर ले जाइए, हाथों को स्ट्रेच कीजिए अपनी बॉडी को और छोड़ दीजिए सांस के साथ। सांस छोड़िए और बॉडी भी छोड़ दीजिए। फिर अपने घुटनों को मोड़िए, अपने दाहिने साइड में लेट जाइए, दाहिने हाथ पे, और फिर धीरे से ऊपर आ जाइए बैठ के क्रॉस लेग पोजीशन में। अब यहाँ हम ये सेशन फिनिश करेंगे, हम एक वन ओम चैंट करेंगे और फिर सेशन को उसी के साथ फिनिश करेंगे। तो आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं कभी भी, जब स्पेशली आपको गैस हो रही है तो आप तब भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये प्रैक्टिस आपको किसी पर्टिकुलर टाइम पे करनी है, आप शाम को भी कर सकते हैं, सुबह भी कर सकते हैं, लेकिन खाने के जस्ट बाद मत कीजिएगा। खाने के जस्ट बाद अगर आपको कोई प्रैक्टिस करनी है तो आप वज्रासना में बैठ सकते हैं। तो आप अपने दोनों नीज़ को ऐसे रोल करके अपनी हील्स पे हिप्स को सेटल करके, तो अगर इसमें आपको, अगर आपके जो हिप्स हैं वो हील्स पे नहीं आ रहे हैं, आपकी एड़ियों पे नहीं आ रहे हैं, तो आप कुशन रख सकते हैं बीच में और फिर आप बैठ जाइए ऐसे। तो पंद्रह मिनट डेली आप वज्रासना में बैठिए खाने के बाद। तो उससे क्या होता है कि जो हमारा ब्लड सर्कुलेशन है वो नीचे की तरफ नहीं जाता, ब्लॉक होता है यहाँ पे, तो उससे हम लोगों को हेल्प मिलती है डाइजेशन में, क्योंकि हम थोड़ा सा हीट जनरेट करते हैं अपने स्टमक में। तो आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए सेशन फिनिश करते हैं हम एक ओम चैंटिंग के साथ। हाँ, अपने पाम्स जॉइन कीजिए और हम एक लंबी सांस लेंगे, फिर ओम चैंट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे ज्वाइन करने के लिए। Thank you so much. आप मेरे और भी सेशंस फॉलो कर सकते हैं, आप मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं, और अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you, bye bye.